हेलो एवरीवन, तो आप सभी को happy new year and I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे एंड लास्ट ईयर आपका काफ़ी अच्छा रहा होगा। तो आज के इस वीडियो में अपन डिस्कशन करने वाले हैं BOS, CHoCH and order block के बारे में एंड स्ट्रक्चर मैपिंग, यानी कि चार चीज़ों को लेके अपन डिस्कशन करेंगे, यानी कि BOS, CHoCH, order block and structure mapping. तो सबसे पहले अपन जानते हैं कि बॉस क्या होता है आखिरकार। बॉस का मतलब जो पूरा फुल फॉर्म होता है यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है। अपन लेफ्ट हैंड से समझना स्टार्ट करते हैं। जब भी आपका मार्केट स्टार्ट होगा तो लेफ्ट से स्टार्ट होते हुए धीरे धीरे स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हुए राइट हैंड की तरफ मूव ऑन करेगा, ठीक है। कभी भी ज़्यादातर आपको मार्किंग देखने को मिलेगी वो लेफ्ट टू राइट की तरफ आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगी, कुछ केस में आपको राइट हो सकता है इन केस में, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन देखते हैं कि मार्केट में क्या हुआ है। तो सबसे पहले ये समझिए जो लास्ट पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ से अपना मार्केट जो है बाई साइड में स्टार्ट होता है। बाई साइड में मार्केट क्या करता है, अप जाता है, ठीक है। अप जाने के बाद मार्केट एक छोटा सा करेक्शन करने के लिए नीचे आता है, ठीक है। अब आपका ट्रैप पॉइंट, अब यहाँ पे ये जो वाला पॉइंट है जहाँ से मार्केट ने डाउनफॉल स्टार्ट किया था, तो कई लोग क्या करेंगे, कई लोगों को लगेगा कि मार्केट हल्का सा नीचे आया तो सोचेंगे यहाँ से गिरेगा मार्केट, तो वो क्या करते हैं यहाँ पे जो है अपना कुछ सेल पुट कर देते हैं एंड वो सेल साइड में एंट्री कहाँ तक लेते हैं, यहाँ तक प्लान कर लेते हैं बॉटम तक, ठीक है। उनको पता नहीं होता कि मार्केट कहाँ तक जाएगा, तो यहाँ तक वो एंट्री प्लान कर लेते हैं, तो वो क्या होता है, ट्रैप हो जाते हैं। Then market हल्का सा करेक्शन करके ऊपर जाता है, ठीक है, यहाँ से मार्केट अपर चले गया। अब जब भी मार्केट थोड़ा सा करेक्शन करने के लिए, यानी कि इसको इम्पल्सिव एंड करेक्टिव मूव बोला जाता है, यानी कि मार्केट करेक्शन करने के लिए नीचे आता है, तो जब मार्केट करेक्शन करके ऊपर जाता है तो जो मार्केट का लेफ्ट हैंड वाला जो पार्ट होता है, ठीक है, लेफ्ट हैंड वाले पार्ट को अगर मार्केट ब्रेक करता है तो उसे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कहा जाता है, राइट। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा जो मैंने बताया। तो आपको बहुत ईजी वे में, ईजी लैंग्वेज में समझाऊंगा जिससे कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। यानी कि मार्केट अगर आपका लेफ्ट हैंड की तरफ वाला जो हाई है, अगर उसको मार्केट ब्रेक करता है तो उसे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कहा जाता है, ठीक है, या कोस कहा जाता है, यानी कि कंटिन्यू ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है, यानी कि मार्केट कंटिन्यू सेम डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में सी ओ एस या सी एस जो भी आप कहना चाहें, तो ये हो गया। उसके बाद फिर मार्केट क्या करता है, करेक्शन करने के लिए थोड़ा सा नीचे आया, then market ने फिर करेक्शन किया एंड then market वापस अप जाता है, ठीक है। अप जाने के बाद अब दो सिनेरियो होते हैं, मार्केट ने क्या किया, सेम वही चीज की, मार्केट ने जो लेफ्ट की तरफ हाई था उसको ब्रेक किया, तो अगेन मार्केट का ये हो गया ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। ठीक है, बहुत इजी वे में समझा रहा हूँ। फिर मार्केट करेक्शन करने के लिए डाउन आया, फिर मार्केट अप गया। मार्केट ने क्या किया, इस बार ये जो पीछे वाला जो है यानी कि वही सेम लेफ्ट वाला जो हाई है मार्केट ने उसको ब्रेक कर दिया, तो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। तो ब्रेक स्ट्रक्चर का जो सिनेरियो है आपको सारा कुछ I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किसे कहते हैं। मैं इसको चार्ट में भी आपको दिखा दूंगा। अब बात करते हैं सेकंड है अपना चोच। ठीक है, चोच क्या होता है, तो चोच के ऊपर अपन चलने से पहले जानते हैं चोच का मतलब होता है चेंज ऑफ कैरेक्टर, यानी कि आपका जो मार्केट का जो सिनेरियो है वो चेंज होने वाला है। ठीक है, तो इसको देखने के दो तरीके होते हैं। सबसे पहले अपन बाद में बात करेंगे कि दूसरा कौन सा तरीका होता है। सबसे पहले मैं आपको चोच के बारे में बताऊंगा यहाँ। तो चोच क्या होता है देखिए समझिए, जब मार्केट आपका अप जा रहा था तो मार्केट में यहां से ये होना चाहिए था कि मार्केट कुछ हल्का सा करेक्शन करता, then market up गया, तो ये क्या हो जाता, इस हाई को ब्रेक करता, तो यहाँ पर ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाता, राइट। बट मार्केट ने ऐसा नहीं किया। मार्केट ने क्या किया, इस बार रिसेंट वाला जो लो है, ठीक है, ये जो रिसेंट वाला लो है आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, मैं इसका कलर चेंज कर दूं, ठीक है, रिसेंट वाला जो लो है ये लो मार्केट ने ब्रेक किया। तो जब भी मार्केट रिसेंट वाला लो ब्रेक करेगा, ठीक है, इन तो वहां पे आपका क्या होगा, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर हो जाएगा। वहां से आप ये कंसीडर कर सकते हैं कि अब मार्केट का जो नेक्स्ट मोमेंटम होगा वो डाउन की तरफ होगा, ना कि अप की तरफ। क्यों? क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर एक इंडिकेशन अपने को दिया है, अपन ने ये चीज पढ़ी है तो अपने को आइडिया लग जाएगा कि मार्केट यहाँ से अब डाउन साइड में फॉल करना शुरू करेगा। एम आई राइट? ठीक है, तो उसके बाद आप देखिए नेक्स्ट सिनेरियो में क्या होगा, यहाँ पे एक मिनट थोड़ा इसका, ठीक है, नेक्स्ट सिनेरियो में आपके साथ एक मिनट, यहाँ पे मार्केट क्या करेगा कि जैसे ही यहाँ पे चोज हुआ यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, तो मार्केट इधर क्या कर रहा था, जैसे ही बोस किया मार्केट ने, तो बोस करने के बाद मार्केट अप साइड में जा रहा था, राइट, अप साइड में मार्केट गया, ठीक है। बट इस बार मार्केट ने क्या किया, जो रिसेंट वाला लो है उसको ब्रेक कर दिया, ठीक है। यहाँ पर एक चीज आप नोट डाउन कर लेना, यहाँ पर कैंडल का ब्रेक होना जरूरी है। अगर आपका मार्केट यहाँ पर विग मार के ऊपर जाता है then ये एक प्रॉपर आपका चोज नहीं कहलाएगा, उस केस में आपका ये एज ए इल्यूजमेंट की तरह काम करेगा, ठीक है। या पोजीशन या आप टाइमिंग के अकॉर्डिंग देखना होगा कि लिक्विडिटी स्वीप हुई है या कैंडल स्वीप हुई है, क्या हुआ है आखिरकार। बट मैं अभी के लिए आपको बता रहा हूं कि चोज होने के लिए आपका कैंडल का क्लोज होना नेसेसरी है, ठीक है।
अब जैसे ही मार्केट ये ऊपर गया तो अब ऊपर क्या हुआ कि हो सकता है कोई यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक हो, कोई पी ओ आई हो, ये क्या होता है ये नेक्स्ट टॉपिक में भी अपन डिस्कशन करेंगे, बट अभी के लिए चोज होगा। अब मान लीजिए जैसे ही चोज हुआ यानी कि डाउन की तरफ मार्केट हल्का सा करेक्शन करने के लिए ऊपर गया। अब यहाँ पे कई लोग सोचे होंगे कि यहाँ से क्या होता है, ये सपोर्ट वाला जोन, ये ऐसा कुछ वो बनाएंगे support and resistance and buy कर लेंगे, यहाँ तक वो बाई होल्ड करेंगे, बट वहां तक मार्केट जाता ही नहीं। Then आपका क्या करता है, मार्केट वापस डाउन आ जाता है इस पोजीशन में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका लॉस हो गया, ठीक है, लॉस हो गया। तो ये क्या हुआ कि मार्केट करेक्शन करने के लिए ऊपर गया था, then फिर डाउन आया। तो यहाँ पे फिर से स्ट्रक्चर सेम डायरेक्शन में अगर स्ट्रक्चर ब्रेक हो रहा है तो उसको आप डायरेक्टली बॉस लिख दीजिए, अदर किसी चीज की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। बॉस भी दो तरह के होते हैं, रियल वाला और एक फेक वाला। तो ये करंटली आपको समझाने के लिए लिखा हुआ है, रियल बॉस कौन सा है अभी बता दूंगा, ठीक है। तो ये आपका आपका क्या हो गया, बॉस हो गया, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो चुका है, ठीक है। अब मार्केट फिर से करेक्शन करने के लिए ऊपर जाएगा तो यहाँ पर हो सकता है कुछ ऑर्डर ब्लॉक पीवाई बचा हो उसको लेके, यानी कि जितने भी अनमिटिगेट जोन होते उनको लेने के लिए मार्केट हमेशा करेक्शन देता है। निन्यानवे परसेंट केस में ये सिनेरियो होता है, ठीक है। तो मार्केट यहाँ से फिर से ऐसा गया अप एंड फिर करेक्शन करके डाउन आ गया बॉस। अब मार्केट फिर से ऊपर गया एंड then फिर डाउन आ गया, राइट। अब मार्केट फिर से ऊपर गया एंड then down आ जाता, बट डाउन आया ही नहीं इस बार मार्केट। इस बार मार्केट ने क्या कर दिया, मार्केट सीधा ही ऊपर चले गया और इधर वाले हाई को ब्रेक कर दिया, ठीक है। तो मार्केट ने क्या किया कि डाउन मूव से लेकर हाई की तरफ इस तरफ गया, यानी कि कुछ इस तरीके से जब मार्केट गया तो यहाँ पे मार्केट ने एक सिनेरियो क्रिएट कर दिया, वो ये था कि मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रक्चर चेंज कर दिया है, राइट, चोज हो चुका है यहाँ पे। तो जब ये चोज होगा तो आपको कुछ चीजें इस चोज में ध्यान रखना है कि जब भी मार्केट का चोज पोजीशन होगा, ठीक है, या कई बार ये बोस भी प्लान कर सकता है, डिपेंड ऑन मार्केट सिचुएशन। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो पॉइंट रहेगा चोज होते ही इस पॉइंट पे, ठीक है, जैसे ही चोज हुआ तो आपका क्या होगा कि ये वाला जो पॉइंट है ये आपका लो कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि अब यहाँ से मार्केट का जो मोमेंटम है वो बाई साइड की तरफ रहेगा, ठीक है, ना कि डाउन की तरफ रहेगा। ये आपको क्लियर हो चुका है मेरे ख्याल से। यानी कि जैसे ही मार्केट ने यहाँ पे चोज किया तो ये अब आपका हायर हाई कंफर्म हो गया। अब पॉसिबिलिटी क्या है, ये आपका जो पॉइंट है ये लो पॉइंट हो गया, अब ये स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो गया ये वाला, कि अब मार्केट यहाँ से डाउन जा सकता है, पॉसिबिलिटी है, बट आपको वो चीजें देखनी होगी, समझनी होगी, then आप बेटर कर पाएंगे, राइट। आगे चलते हैं थोड़ा सा।
अब यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट का आपका लो कंफर्म कर दिया। लो कंफर्म करने के बाद सेम चीज मार्केट डाउन आया एंड मार्केट ने कुछ करेक्शन वगैरह किए, यहाँ पे कुछ हल्का फुल्का आपको सेल बाई सेल बाई दिखाया। Then यहाँ पे कुछ ऑर्डर ब्लॉक पी वाई अनमिटिगेट या आपका यहाँ पे कुछ भी जो भी बचा हुआ था, ठीक है, एफ ई जी जो भी था, मार्केट उसको लेके फिर से अप गया। अब सेम डायरेक्शन में अप हुआ तो पीछे वाले हाई को मार्केट ने ब्रेक कर दिया, नया हाई बना दिया, तो ये आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, यानी कि वी शेप बन गया ये देखिए, ठीक है। इसका क्या लॉजिक है अभी समझाऊंगा। तो यहाँ पे आपका break of structure, sorry, again market आपका डाउन आया करेक्शन करने के लिए, ठीक है, बट यहाँ तक नहीं गया। अगर यहाँ तक जाता, इस पॉइंट को क्लोज कर देता आपका मार्केट, यहाँ से सीधा ऐसा कुछ इस तरीके से कैसे भी आता, तो ये आपका क्या होता, चोज हो जाता। फिर अपन सोचते कि अब मार्केट जो है यहीं कहीं से हल्का से ऐसे ऊपर जाएगा, then down आएगा, कुछ करेक्शन करेगा, बट ऐसा सेम सिनेरियो में नहीं हुआ। मार्केट क्या हुआ, यहाँ से अगेन ऊपर चले गया, ठीक है। ऊपर जाने के बाद में पीछे वाले हाई को ब्रेक कर दिया तो मार्केट बॉस हो गया। अब इस बार मार्केट को कुछ इस तरीके से आना था, then वापिस ऊपर जाना था, बट मार्केट अप नहीं गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक जोन भी है और वैसे ही मैं आपको समझा रहा हूँ। तो इस सिनेरियो में अपन क्या करेंगे, कुछ नेक्स्ट चीजों पे ध्यान देंगे, ठीक है, कुछ नेक्स्ट चीजों को लेके अपन डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट डाउन आया एंड पीछे वाले हाई जो है, सॉरी लो जो है, उसको मार्केट ने ब्रेक कर दिया, तो ये आपका क्या होगा, चोस। Then अब मार्केट वापिस से अप गया करेक्शन करने के लिए, then same direction में आया। तो जब भी सेम डायरेक्शन में मार्केट बार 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 हाई को ब्रेक करेगा, लो को ब्रेक करेगा, तो उस जगह आपको ये लिखना है सिर्फ बॉस, ये ध्यान रखना है, बॉस हुआ है वहां पर, ठीक है। अब ये रियल किस केस में होगा, किस केस में फेक होगा, वो थोड़ा सा आगे समझाऊंगा, बट आप इन चीजों को आइडेंटिफिकेशन पकड़िए सबसे पहले कि इनका मैपिंग का तरीका क्या होता है, किस तरीके से मार्केट मोमेंटम देता है, वो आपको समझ में आ गया तो कौन सा सही है कौन सा गलत वो आप ऑटोमेटिकली समझ जाएंगे, ठीक है। अगर आप स्टार्टिंग से सही गलत में पढ़ेंगे तो आप स्ट्रक्चर ही मैपिंग नहीं कर पाएंगे, राइट। तो यहाँ पे क्या हुआ, सेम मार्केट डाउन आया एंड यहाँ पे ये फिर से डाउन आ गया, ठीक है, ये आपका हो गया बॉस, क्लियर, ओके। अब आगे चलते, अब देखिए यहाँ क्या हुआ, मार्केट अप गया, मार्केट को यहाँ पे डाउन आया, ठीक है, मार्केट को अप जाना था फिर डाउन आना था, बट ये डाउन आता तो यहाँ पर अपना बॉस हो जाता, लेकिन मार्केट डाउन आया ही नहीं। मार्केट ने क्या किया, सिनेरियो अलग दे दिया। मार्केट यहाँ से क्या गया, अप गया, फिर डाउन आया, अप गया सेम डायरेक्शन में, पीछे वाले हाई को ब्रेक किया, बॉस। क्या आप कहोगे कि सर ये भी बॉस है?
मैं कह सकता हूँ राइट है। ये किस केस में है? ये पीछे वाले हाइस को ब्रेक करते हुए, या तो आप इंटरनल वाला या आपका इंटरनल हाई है, ये इंटरनल है एक तरीके समझिए। आपका मेजरली क्या है कि यहाँ से ये जो मेन हाई है, ये वाला हाई है आपका, और ये वाला लो कंफर्म हुआ है, ठीक है। ये भी मैं अभी क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी क्लियर कर दूंगा आपको मैं, सारा को समझ में आ जाए। उसके बाद क्या हुआ, मार्केट डाउन आया एंड मार्केट अप गया, मार्केट फिर डाउन आया फिर अप गया, ठीक है। ये आपका बोस हो गया, ये पॉइंट भी बोस हो गया, ठीक है। तो आपको मैंने समझा दिया कि चोस क्या होता है, बॉस क्या होता है, दो चीज आपको क्लियर हो चुकी I hope. अब थर्ड चीज चलते हैं, higher high and higher low and lower high and lower low, ठीक है। अब ये दो तरीके से होते हैं, एक तो इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल क्या होता है कि जो बीच वाला पार्ट होता है, ये वाला पार्ट, ये आपका इंटरनल है, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है ये वाला इंटरनल है, ठीक है, ये इंटरनल पार्ट है, ठीक है। इंटरनल पार्ट में higher high and higher low कैसे होंगे, देखो मार्केट ने क्या किया, ये यहाँ पे चोज कर दिया। तो चोज करते ही देखना ये जो वी शेप कुछ ऐसा बनेगा ये मार्केट, तो वी शेप का जो टॉप पॉइंट रहेगा ये हो जाएगा आपका हायर हाई। क्या हो जाएगा, ये आपका हायर हाई कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि मार्केट ने टॉप हाई लगा दिया, ठीक है। अब हायर हाई जैसे ही कंफर्म हुआ, ठीक है, अब मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाओ, यहाँ देखो अब ये हायर हाई से जब मार्केट आया तो ये ये हो गया आपका higher low, sorry lower low, lower low वाला पॉइंट, और ये आपका हो गया हायर हाई वाला पॉइंट, हायर लो वाला, ठीक है। यानी कि ये लोअर लो वाला पॉइंट हो गया ये आपका, और ये हायर लो वाला पॉइंट हो गया, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा इतना सा, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था कि ये जो पॉइंट है आपका, ये क्या हुआ, ये मेन हाई कंफर्म हो गया, यानी कि आपका हायर हाई। अब देखिए नीचे चलिए, अब यहाँ मार्केट ने क्या किया, चोज कर दिया। तो चोज करने के बाद चाहे अप करे चाहे डाउन करे, वहाँ हायर लो ऑटोमेटिक आप कंफर्म कर सकते हैं। जहां भी चोज होगा तो डाउन पॉइंट में, तो यानी कि आपका यहाँ पर लोअर लो कंफर्म हो चुका है ये, ठीक है। ये आपका यहाँ पर लोअर लो कंफर्म हो गया है, ठीक है। अब देखो दो सिनेरियो बन गए, एक तो ये टॉप हायर हाई वाला पॉइंट, ठीक है, ये हायर हाई वाला पॉइंट आपका, ठीक है, ये top higher high and higher low. अब दो सिनेरियो आपको समझ में आ रहे होंगे कि अगर आपका मार्केट अप साइड में जाता है, हाई को ब्रेक कर देता है, हायर हाई को, यानी कि हायर हाई को, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका चोज हो जाएगा, यानी बड़े टाइम फ्रेम पे, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, आपका मार्केट का डायरेक्शन बदल चुका है। अब मार्केट ने फिर नया हाई लगा दिया, ठीक है, मार्केट ने फिर नया हाई लगा दिया। ये आपको समझ में आ रहा होगा, अभी आपको चार्ट पे भी ले चलूंगा मैं, ठीक है। तो ये आपका higher high and higher low कुछ इस तरीके से। अब देखते हैं ओबी यानी कि ऑर्डर ब्लॉक, ये क्या होता है, ठीक है। जहां भी आपका मार्केट चूज करेगा वहां पर कुछ ना कुछ कैंडल्स होगी, ठीक है।
जोन मार्किंग में आपको समझ में आएगा थोड़ा और अच्छी तरीके से, अभी के लिए थोड़ा सा बता देता हूँ मैं। क्या होगा कि मार्केट अगर हाई या लो के बीच में, जैसे मिटिगेट अनमिटिगेट, मिटिगेट का मतलब होता है जिस जोन को मार्केट ऑलरेडी ले चुका है या उसमें मार्केट में एंटर करके कैंडल वीक या स्वीप किया हो या कुछ भी किया हो, तो वो जोन आपका नेक्स्ट टाइम काम नहीं करेगा, आप सपोर्ट की तरह मान सकते हैं उस चीज़ को, ठीक है। सेकंड, दूसरी क्या होगा, अनमिटिगेट। अनमिटिगेट का मतलब है जिस जोन को अभी तक किसी ने टैप ही नहीं किया हो या कोई मार्केट या कोई कैंडल गई नहीं हो वहां तक, तो उसको लेने के लिए मार्केट जा सकता है। तीसरी चीज हो सकता है एफ वी जी, यानी कि fair value gap, fair value gap को लेने के लिए मार्केट जा सकता है, ठीक है। हो सकता है कि वहां पे आपका फेयर वैल्यू गैप ना हो तो आपका वैलिड पुल बैक हो वहां पे, ठीक है, एक केस ये भी हो सकता है। तीसरा क्या हो सकता है नेक्स्ट, यहाँ पे जो है, यहाँ पे क्या हो सकता है कि जब मार्केट यहाँ पे आपका बाई पोजीशन में जा रहा था तो जो लास्ट बाइंग कैंडल होती है उसको अपन ऑर्डर ब्लॉक की तरह मार्क करते हैं। अलग अलग सिनेरियोज होते हैं, कुछ किस तरीके से मार्क करते हैं, कुछ किस तरीके से मार्क करते हैं, सबका अपना अपना है, बट एज आपको ऑर्डर ब्लॉक की तरह उस कैंडल को समझना है, ठीक है। आपको ऑर्डर ब्लॉक का फंडा क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे क्या हुआ कि आपका मार्केट जो ऑर्डर ब्लॉक के अंदर टैप किया then down आ गया। यहाँ पे क्या हुआ, ऑर्डर ब्लॉक के अंदर टैप किया मार्केट एंड then यहाँ से मार्केट अप चले गया, ठीक है। तो आपको मैंने चार चीजें समझा दी है, बॉस, चौक, ऑर्डर ब्लॉक, ठीक है। अब लास्ट चीज जो आपकी इसमें रह गई थी, सॉरी हायर हाई भी मैंने समझा दिया है। अब लास्ट चीज इसमें है कि स्ट्रक्चर जो चेंज होता है उसका रीजन क्या है, वो क्यों चेंज होता है और क्यों मार्केट ये चीजें करता है। तो देखो आपका जो मेन ट्रैप वाला पार्ट है वो ये वाला पार्ट है, ये पार्ट है सारे, ये ट्रैप वाले पार्ट है आपके लिए, ठीक है। इनमें ट्रैप नहीं होना है आपको। इसके लिए अपन थोड़ा सा चार्ट पे चलते हैं। चार्ट पे आपको सारी चीज़ें जो है अच्छे से समझ में भी आ जाएगी और कोई प्रॉब्लम भी आपको नहीं होने वाली है वहाँ पे, ठीक है। तो अपन चार्ट पे चलते हैं। यह आज एक जनवरी दो हज़ार चौबीस का ही चार्ट है। करंटली मैंने एक एंट्री प्लान की थी, मैं बता देता हूँ आपको क्यों की, किस बेसिस पे। देखो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट था ये। सबसे पहले मार्केट क्या क्या यहाँ से अप गया ऐसे कुछ, ठीक है। अप जाने के बाद मार्केट ये डाउन आया, ठीक है। डाउन के बाद ये मार्केट अप गया, अब अप गया तो मार्केट ने पीछे वाला जो हाई था इसको ब्रेक कर दिया, तो ये मैंने लिख दिया बॉस, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ये लाइन पे आपको दिख रहा होगा बॉस। Then market down आया, अब डाउन आके मार्केट ने क्या किया कि पीछे वाला जो हाई है उसको ले लिया, बट यहाँ पे आपने देखा होगा कैंडल क्लोज नहीं हुई या लिक्विडिटी स्वीप की है इसने, सिर्फ एक विग मारी है। ये जो ऐसी कैंडल्स होती है ये इंस्टीट्यूशनल फंडेड कैंडल होती है, I F C candle होती है, अलग अलग जगह देखने को मिलेगी। जैसे यहाँ पर कुछ ये बड़े मोमेंटम जो देख रहा है, ये कुछ ना कुछ बड़े मार्केट मेकर्स यहाँ आए थे, ये उनकी कैंडल है, ये उनकी कैंडल से सारी बड़ी बड़ी, ये उनकी कैंडल से। अपनी जो कैंडल रहेगी ना वो ये इस तरह छोटी छोटी रहेगी, क्योंकि अपने पास इतना अमाउंट ही नहीं है कि मार्केट को अपन मैनिपुलेशन कर सके, ठीक है। तो यहाँ से मार्केट then फिर अप गया यहाँ तक, ठीक है, थोड़ा सा डाउन कर लिया, यहाँ तक मार्केट अप गया। अब मार्केट ने क्या किया कि ये हल्का सा यहाँ पर मार्केट ने एक सिनेरियो बनाया, ठीक है। मार्केट जैसे अप गया तो ये क्या हुआ कि आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, पीछे वाले हाई को मार्केट ने ब्रेक कर दिया, then market down आया हल्का सा, फिर मार्केट क्या किया, अप गया, then ये डाउन आया यहाँ, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से मार्केट के सिनेरियोज हैं, ठीक है। बट अपने को यहीं तक समझना, इधर नहीं जाना, ये मैंने मार्किंग के लिए बताया, काम का नहीं है, ठीक है। ये एक इसी तरीके से पूरा काउंट होगा, इस तरीके से कुछ, इसको एक ही मार्क करेंगे अपन, क्यों करेंगे बता दूंगा अभी, ठीक है, समझो। तो सबसे पहले वाला जो आपका ये वाला जो बॉस है, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ये आपको समझ में आ गया होगा क्यों मैंने लिखा है ये वाला पॉइंट, ठीक है। मार्केट ने पीछे वाले हाई को ब्रेक किया इसलिए डायरेक्ट बॉस हो गया, मार्केट डाउन आया। अब आप बोलोगे यहाँ चोज लिखना चाहिए, आपने I D M क्यों लिख रखा है। I D M क्या होता है मैं अभी समझा दूंगा। ये क्या होता है, जब भी आपका मार्केट रिसेंट वाला एक छोटा पुल बैक का लो लेगा, हो सकता है पुल बैक हो, हो सकता है लो पॉइंट हो, ठीक है, वो आपको मार्केट को देखना आना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं आपको बताऊं तो मेरा रिसेंट वाला जो पुल बैक है वो ये है, ठीक है, अगर मैं आपको क्लियरली बताऊं तो, बट मैंने क्यों लिया है मैं बता दूंगा अभी, ठीक है। तो यहाँ क्या हुआ कि ये मेरा एक छोटा सा पुल बैक मार्केट ने दिया। पुल बैक कैसे देखते हैं, वो उसमें क्या होता है कि जब आप पुल बैक देखोगे तो इस कैंडल का लो इस कैंडल ने ब्रेक किया, यानी कि जो ब्लैक कैंडल है इसके नीचे मार्केट आया, ठीक है। अब मैं आपको इंटरनल बता रहा हूं मैं ये कैसे मार्किंग की जाती है। अगर इसको मार्क करते तो इस तरीके से मार्क होता है, ये ये इसने लो ले लिया, then ये ऐसे, ये ऐसे, ये एक आपका इंटरनल वाला पार्ट होगा, बट इस पे भी मैं नहीं जाऊंगा, थोड़ा डीपली हो जाएगा आपके लिए। अभी सिर्फ BOS, CHoCH, higher high, higher low and order block, इन पे ध्यान देना है, ठीक है, बाकी चीजें अपन बाद में। तो यहाँ पे क्या हुआ कि अभी आपका जो मार्केट है वो यहाँ पे क्या हुआ कि आपके मार्केट ने हाई लो हाई लो लगा दिया, अब इल्यूजमेंट क्या होता है कि जब भी आपका मार्केट रिसेंट वाला, ठीक है, रिसेंट वाला अगर आपका मार्केट लो ब्रेक कर देता है तो आपका इल्यूजमेंट हो जाता है। Then उसके जो ऊपर वाला ये टॉप पॉइंट रहेगा यानी वी शेप वाला, वो आपका हायर हाई कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। अब आपका चोज कहाँ होगा, अब समझो। अब आपका ये जब हायर हाई कंफर्म हो गया तो अब आपका ये जो है ये है रियल बॉस, और ये जो वाला बॉस था ये था फेक। समझ में आ गया होगा आपको मेरे ख्याल से, ये आपका फेक है, ये काम नहीं आएगा, बट कई लोग इसको लिखते हैं, बट मैं आपको रियल बता रहा हूँ कि रियल बॉस कौन सा होता है। रियल बॉस होने के लिए मार्केट को इल्यूजमेंट लेना जरूरी है। इल्यूजमेंट क्या होता है, आपका मार्केट अगर रिसेंट वाले हाई को ले रहा है तो उसे इल्यूजमेंट कहते हैं, ठीक है। देखते हैं और बताता हूँ मैं आपको, काफी सारे आपको दिख जाएंगे, इधर नहीं मिला, देखते हैं अभी बताता हूँ मैं आपको, पहले इसको कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट ने जो है आपका यहाँ पे हायर हाई कंफर्म कर दिया, अब मार्केट डाउन आया। अब जैसे ही मार्केट हायर हाई कंफर्म कर देता है तो अब सिनेरियो ये बनता है कि जब हाई कंफर्म हो गया तो पॉसिबिलिटी है कि मार्केट डाउन आए। लेकिन अगर आप मार्केट का ट्रेंड देखोगे टोटली तो ज़्यादातर पॉसिबिलिटी ट्रेंड के हिसाब से होती है, तो मार्केट के अप जा रहा है तो पॉसिबिलिटी यहाँ पे ज़्यादा क्या थी, मार्केट के अप जाने की थी, ठीक है। मार्केट अप गया। अब देखना जब भी आपका मार्केट क्या करे कि हायर हाई बना देता है, ठीक है। हायर हाई कैसे बनेगा कि मार्केट को रिसेंट वाले लो को लेना पड़ेगा, अगर लो को ले लेता है then वो आपका इल्यूजमेंट कहलाता है, ठीक है, I D M. जैसे इल्यूजमेंट कंफर्म हुआ तो मार्केट की पॉसिबिलिटी डाउन होती है अकॉर्डिंग टू ट्रेंड। अगर हाई पॉसिबिलिटी की मार्केट अप जा रहा है तो अप जाएगा। तो जैसे ही इस हाई को ब्रेक करेगा, इस हाई को ब्रेक करेगा, आप समझना क्या बोल रहा हूं मैं, इस वाले अगर हाई को मार्केट ब्रेक कर रहा है, इस वाले हाई को अगर मार्केट ब्रेक कर रहा है तो जो इसका लो पॉइंट होगा सबसे लो, यानी कि ये वाला पॉइंट, अब ये काम करेगा आपका चोज की तरह, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर की तरह, ठीक है। इसीलिए मैंने यहाँ पर ये चोज लिखा हुआ है, ये लाइन खींच के, कि अगर मार्केट इस लाइन के नीचे आ जाता है तो मैं यहाँ पे सेल साइड की कुछ इस तरीके से एंट्री प्लान करता आज के रिलायंस के पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे, बट मैंने ऐसा नहीं किया। क्यों? क्योंकि मार्केट डाउन आया ही नहीं, तो मैं कंफर्मेशन के लिए वेट किया, मैंने कहा एक दो कैंडल देखते हैं, तो यहाँ पे मुझे फाइनली जाके कंफर्मेशन मिला। कैसे मिला अभी बताता हूँ मैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका स्ट्रक्चर मैपिंग हुआ। अब उसके बाद देखो ये रिसेंट वाला जो है आपका क्या था, लो पॉइंट था, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पर एक छोटा सा एक पुल बैक दिया, ठीक है, पुल बैक एक और है, ये देखो ये पुल बैक है यहाँ पे ये। अब आप बोलोगे ये कैसे, क्या हुआ, अगर मार्केट का ये कैंडल क्लोज हो जाता ब्लैक वाला यहाँ पे थोड़ा सा नीचे एंड then इसको ये ग्रीन कैंडल का लो ले लेता तो इसको अपन पुल बैक कंसीडर कर सकते थे, बट मार्केट की कैंडल ने क्लोज ही नहीं दिया, इनसाइडेड हो गया यहाँ पे पूरा, ठीक है, इसलिए मैंने माना ही नहीं इसको ना। आपको इस तरीके से करना है। पुल बैक का मैं छोटा सा आपको अलग से वीडियो बना के दे दूंगा जिसमें सारी चीज़ आपको क्लियरली समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जैसे आपका मार्केट अप गया, ठीक है, ये आपका देखो मार्केट कभी भी सीधा अप नहीं जाएगा, छोटे छोटे करेक्शन करते हुए जाएगा, इनमें आपको ट्रैप नहीं होना। अगर आपका मार्केट इस लो को ले रहा है चाहे इस लो को ले रहा है, आपको प्रॉपरली इल्यूजमेंट फाइंड आउट करना आना चाहिए। वो कब आएगा, जब आप प्रॉपरली पुल बैक देखना सीखेंगे, ठीक है। तो पुल बैक का कॉन्सेप्ट का वीडियो मैं आपको जल्दी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो यहाँ पे जैसे ही मेरा इल्यूजमेंट कंफर्म हो, अब मुझे अगेन कंफर्मेशन हो गया था कि यहाँ तो मार्केट ने क्या किया, गलती कर दी कि भाई नीचे नहीं गया, टॉप पे था तो इसलिए चलता रहा। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये मेरा फिर से हाई कंफर्म हो गया, ठीक है, हाई कंफर्म हो गया। अब यहाँ पे हाई कंफर्म हुआ तो अब ये क्या होता है, ऑर्डर ब्लॉक वाला पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये सेल आई थी, तो सेलिंग में क्या देखना है, जब बाई पे मार्केट जाए तो लास्ट बाइंग कैंडल, सेलिंग पे आए तो लास्ट सेलिंग कैंडल। तो लास्ट सेलिंग कैंडल अपने कौन सी है, तो यहाँ पे जो लास्ट सेलिंग कैंडल है ये वाली लास्ट सेलिंग कैंडल है, ठीक है। उसके बाद तो बाई बाई की कैंडलें बनती जा रही है, ठीक है। तो लास्ट सेलिंग कैंडल से मैंने जोन ड्रॉ किया एंड यहाँ पर मैंने जोन किया, इसको कहते हैं ओबी जोन को, यानी कि ऑर्डर ब्लॉक। ये ऑर्डर ब्लॉक मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब ऑर्डर ब्लॉक में जैसे ही मार्केट टेप करता है तो जो ये इतना बड़ा सिनेरियो मैंने आपको जो पूरा समझाया, ये वाला पूरा सिनेरियो, ये अब आपको वन मिनट के अंदर फाइंड आउट करना आना चाहिए। तो अपन स्विच हो जाते हैं वन मिनट के अंदर। अब जहां पर अपना मार्केट जोन में आया है वहां अपने को एंट्रीज देखनी है वन मिनट के अंदर। तो वन मिनट के अंदर जैसे ही मार्केट आया तो यहाँ पे तो टच भी नहीं किया था, मार्केट आया, आने से पहले मार्केट ने इस पीछे वाली ग्रीन कैंडल का यहाँ पे क्या हाई स्वीप अप किया, तो मेरा ये क्या हो गया, पुल बैक कंफर्म हो गया एज ए इल्यूजमेंट, यानी कि I D M. Recent वाला पुल बैक जो होता है उसको आप कंसीडर करना समझ गए, तो उसके अकॉर्डिंग आप इल्यूजमेंट मार्क करना सीखेंगे। अब इल्यूजमेंट हो गया तो मेरे को मालूम है कि जैसे ही इल्यूजमेंट हुआ तो ये मेरा लो पॉइंट कंफर्म हो गया, राइट, चाहे वो अप हो चाहे डाउन हो, इल्यूजमेंट जिधर कंफर्म होगा। अब इल्यूजमेंट के बाद जब भी मार्केट आएगा तो मैं यहाँ पे जैसे बाई साइड है तो सेल साइड की लास्ट कैंडल मैंने देखी एंड ये मैंने एक जोन छोटा सा मार्क किया, मार्केट यहाँ पे एंड मैंने एंट्री प्लान कर ली। बट मेरा क्या है, कंफर्मेशन था यहाँ से एंट्री लेने का, बट मैंने यहाँ से एंट्री क्यों ली मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। देखिए यहाँ से एंट्री लेने का प्लान ये था मेरा, जब मैं यहाँ पे मार्केट में देख रहा था तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हुई जो मेरे को अलग से लगी। क्या थी, एक तो न्यू ईयर का दिन था, दूसरी चीज मार्केट टॉप हाई पे था, तो पॉसिबिलिटी थी कि मार्केट आते ही क्या किया, मार्केट ने आते ही यहाँ पे, आज की डेट कहाँ है, ओके, आते ही मार्केट ने क्या किया, पहली जो कैंडल है वो रेड कैंडल दी, ठीक है, ये रेड कैंडल दी। मैं कंफर्म नहीं था कि फर्स्ट मार्केट अगर रेड कैंडल दे रहा है तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि मार्केट डाउन जाए, बट मार्केट ने क्या किया, रेड कैंडल जो फर्स्ट वाली काफ़ी बड़ी एक कैंडल बनाई मार्केट ने, उसको देख के मैंने सोचा कि नेक्स्ट कैंडल जो होगी हो सकता है वो भी रेड हो, तो अपनी पॉसिबिलिटी सेल साइड की तरफ हो सकती थी, ठीक है। बट मार्केट ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया, मार्केट ने नेक्स्ट ग्रीन कैंडल प्लान की, ठीक है। ग्रीन कैंडल के बाद मैंने एक और कंफर्मेशन देखा, तो यहाँ पे आप देखना, ये आपको कैंडल्स पढ़नी आनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो विक बहुत बड़ी बड़ी है, मतलब मार्केट मेकर डिसाइड कर रहे हैं कि मार्केट को लेके कहाँ जाना है यहाँ पे, तो मेरे को समझ में आ रहा है। उसके बाद then देखो अब यहाँ पे ग्रीन कैंडल बड़ी बड़ी वापस कैंडल्स बनना स्टार्ट हो गई। तो ये जो कैंडल मैंने देखी यहाँ पे, ठीक है, इसको देख के मैंने यहाँ पर एक एंट्री प्लान की, ये मेरा कुछ एंट्री पॉइंट था इस तरीके से। यहाँ पे भी आप लेना चाहें ले सकते थे, बट वो रिस्की एंट्री थी क्योंकि आपको दोनों कैंडल्स का वेट करना था, वेट खत्म देना आप यहाँ पे प्लान कर सकते हैं, ठीक है, तो वो कोई इशू नहीं था। तो इस तरीके से मैंने एक एंट्री प्लान की थी यहाँ पे, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। मार्केट का ट्रेंड भी पूरा अप था यहाँ से, इसलिए मार्केट ने भी साथ दिया अपना। Then यहाँ पे क्या एक्सिस बैंक का मैंने प्लान किया था कि मार्केट डाउन आएगा, मार्केट ने अपने जोन में टैप किया, then market ने यहाँ पे क्या हुआ, टाइम खत्म आज का, ठीक है। अब कल मेरा प्लान हो सकता है कि जब मार्केट कल यहाँ से मार्केट ओपन करे तो मैं चाहता हूँ कि मार्केट का वन मिनट में अपन स्विच होके इंड्यूसमेंट वाली एंट्री प्लान करें। प्लान करते हैं तो दो सिनेरियो होंगे। पहला सिनेरियो, क्योंकि मार्केट डाउन ट्रेंड में जा रहा है तो पॉसिबिलिटी है कि मार्केट डाउन में ही जाए। अब देखो मैं आपको और बता देता हूँ, अपना यहाँ पे क्या हुआ, इंड्यूसमेंट कंफर्म हो गया था, ये फाइव मिनट की एंट्री में देखा था मैंने, ठीक है, उसके हिसाब से आपको बताता हूँ क्लियर होगा ज़्यादा। ये फाइव मिनट में लास्ट वाला लो मार्केट ने ब्रेक किया तो बॉस हो गया, रिसेंट वाला मार्केट ने हाई ब्रेक कर दिया, सॉरी लो, तो यहाँ पे क्या होगा आपका इंड्यूसमेंट। अब इंड्यूसमेंट होने के बाद क्या होता है, जो ऑर्डर ब्लॉक होता है अपना, ठीक है, यानी कि अगर बाई जा रहा है market, last buying candle before the sell, sell जा रहा है तो बिफोर the buy वाली कैंडल, ठीक है, उल्टा कैश करना, अगर सेलिंग हो रही है तो लास्ट बाइंग कैंडल और बाइंग हो रही है तो लास्ट सेलिंग कैंडल आपको देख के मार्किंग करना। किया वन मिनट में स्विच होके एंट्री प्लान कर सकते थे, ठीक है, अच्छी खासी एंट्री, ये था twenty nine twenty twenty eight दिसंबर के अप्रोक्स का, ठीक है। बट आज का मार्केट क्या हुआ, जैसे ही ओपन हुआ यहाँ पे सेम मार्केट ने वही रेड कैंडल दे दी, बट मार्केट ऊपर गया, मार्केट सस्टेन ही नहीं कर पाया। देखिए इतने से जोन में पूरा मार्केट यहाँ पे साइडवेज की तरह दिखाता रहा दिखाता रहा, कुछ मार्केट ने एक्स्ट्रा करिकुलम किया ही नहीं, इस वजह से मैंने यहाँ पे कोई एंट्री प्लान नहीं की, ठीक है। ये मार्केट पूरा सिस्टमेटिक दिखा नहीं रहा। हाँ, अगर मार्केट इसको ब्रेक कर देता then I will plan something, ना डाउन प्लान किया मार्केट ने, कुछ भी नहीं किया यहाँ पे। नेक्स्ट चार्ट है अपना I R C T C का, सेम ये हाई हो गया, रिसेंट वाला लो। अगर मार्केट इस इल्यूजमेंट को लिया ही नहीं तो मैं कैसे एंट्री प्लान करता। हाँ, अगर इस इल्यूजमेंट को मार्केट ले लेता then ये लास्ट अपनी क्या होता, ये लास्ट सेलिंग कैंडल में ले था एंड यहाँ पे इस कुछ इस तरीके से order block and P O I जो भी है मेरा मार्क करता एंड मैं बाई साइड एंट्री देखता। क्यों? क्योंकि पूरा मार्केट बाई साइड में चल रहा है करंटली, ठीक है, ये बाई साइड में चल रहा है अभी की पोजीशन देखते हुए, ठीक है। बट मार्केट यहाँ पे टॉप हाई पे है तो ये हाई भी जा सकता था, डाउन भी आ सकता था, इसलिए कुछ सिनेरियो बना ही नहीं, ठीक है। ये चार्ट्स हो गए अपने ख़त्म। ये कुछ यूरो एस डी के हैं, ये सेम देखो यहाँ पे भी आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। मार्केट ने क्या किया, लो ब्रेक कर दिया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, तो रिसेंट वाला पुल बैक मैंने देखा, ठीक है। तो रिसेंट वाला पुल बैक तो हालांकि मेरा यही हो चुका है, ये देखो यहाँ पे, ठीक है। बट मैंने वेट किया मार्केट का, मार्केट ने यहाँ पर रियल मेरा इल्यूजमेंट दिखाया, बट ये इल्यूजमेंट यहाँ पे भी हो सकता था वो मेरा, क्यों? क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर विक स्वीप की, तो विक स्वीप करते क्या होता है कि आपको इल्यूजमेंट जो ट्रेसिंग करते हुए जाना होता है, बट मैंने ये रखा हुआ है। ये क्यों रखा हुआ है? बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से, ठीक है, पंद्रह मिनट के हिसाब से है सारा कुछ। अगर आप पंद्रह मिनट में जाके स्विच करके देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है, आपको कुछ भी नहीं मिला। अगर ये कैंडल यहाँ ऊपर तक आती then down जाता मार्केट तो मैं इसको मार्क करता, इसलिए मेरे को कुछ मिला ही नहीं यहाँ पे, ये अपने को मिला। तो यहाँ पे आया। अब ये क्या हुआ था, लास्ट बाइंग कैंडल थी, उसके अकॉर्डिंग अपन ने ये ट्वेंटी सेवन डॉलर अपन बनते, अगर आप यहाँ पर जीरो पॉइंट टेन का लोट लेते, डिपेंड करता है कितना का ले रहे हो। यहाँ पे भी सेम सिनेरियो हुआ है, यहाँ पे भी सेम हुआ है। ये दो जोन पेंडिंग है, अभी मार्केट आज की छुट्टी है, ओपनिंग नहीं हुआ, कल ओपनिंग होगा तो ये मेरा फर्स्ट इल्यूजमेंट की तरह काम करेगा, ये वाला जो पॉइंट है ये वाला। Then उसके बाद मार्केट में यहाँ से बाई प्लान सेल प्लान कर सकता हूँ, यहाँ से, क्यों? क्योंकि मार्केट का ट्रेंड क्या है, यहाँ से देखिए पूरा सेल साइड मोमेंटम दे रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, B O S CHoCH, higher high, higher low and order block, ये चार से पांच चीजें आपको जोन मार्किंग करके अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए, जिससे आप सारी चीजें क्लियर कर लें। अगर आपको फिर भी कोई डाउट या कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको कुछ और चीज़ें प्रोवाइड करवा दूंगा जिससे आपकी ट्रेडिंग बहुत ईजी एंड स्मूथ होती है। तो thank you so much everyone.